साथियों, कोरोना संकट के कारण, शहरों से लोटे जो स्रमिक साथी हैं, उनमें से अनेक साथी पशुपालन की तरब बढ़ रहे हैं। केंदर सरकार और विहार सरकार की अनेक योजनाओं से उनको प्रोचान भी मिल रहा है। मैं ऐसे साथियों को कहूँगा कि आज जो कदम आप उठा रहे हैं, उसका भविश उजवल है, मेरे शब्द लिक करके रखे, आप जो कर रहे हैं, इसका भविश उजवल है। सरकार का ये निरंतर प्रयास है कि देश के डेरी सेक्टर का विस्तार हो, नए प्रोडक्स बने, नए इनोवेशन्स हो, जिससे किसान को, पशु पालकों को ज्यादा आए मिले। इसके साथ इस बात भर भी फोकस किया जा रहा है कि देश में ही उत्तम नसल के पशु तयार हो, उनके स्वास की बहतर व्यवस्ता हो और उनका खान पान स्वच्छ हो पोशक हो। इसी लक्ष के साथ आजदेश के पचांस करोड से ज़्यादा पशु धन को खुर पका और मुह पका जैसी बिमारियों से मुक्त करने के लिए मुप्त टीका करन अभ्यान चल रहा है। पश्यों को बहतर चारे के लिए भी अलग-अलग योजनाओं के तहट प्रावधान किये गए हैं। देश में बहतर देशी नसलों के विकास के लिए मिशन गोकुल चल रहा है। एक वर्ष पहले ही देश व्यापी कृत्रिम घरबाधान कारकम शुरू किया गया था। जिसका एक चरण आज पूरा हो चुका है। साथियों बिहार अब उत्तम देशी नसलों के विकास को लेकर देश का एक प्रमुख सेंटर बन रहा है। राष्ट्रिय गोकुल मिशन के तहट आज पूर्णिया, पत्ना, बरोनी में जो आधूनिक सुविधाय बनी हैं। उससे डेरी सेक्टर में बिहार की स्थिती और मजबुत होने वाली है। पूर्णिया में जो सेंटर बना है, वो तो भारत के सबसे बड़े सेंटरों में से एक हैं। इससे सिर्फ बिहारी नहीं पूर्वी भारत के बड़े हिश्चे को बहुत लाब होने वाला है। इस केंद्र से बच्छोर और रेड़ पूर्णिया जैसी बिहार की देशी नस्लों के विकास और सवरक्षन को भी और ज्यादा बढ़ावा मिलेगा।